यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति। हाँ जी, यही विषय है कक्षा 9 के लिए। भारत एवं समकालीन विश्व के भाग एक के अंतर्गत हम लोग पढ़ रहे हैं इतिहास और उसका दूसरा अध्याय यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति। इस पूरे अध्याय के अंतर्गत जो चैप्टर्स हैं उनको जान लें हम। सबसे पहले हम देखेंगे सामाजिक परिवर्तन का युग, इसके बाद देखेंगे हम उदारवादी, रेडिकल और रूढ़िवादी ये क्या होते हैं इनको समझेंगे। इसके बाद हम जानेंगे औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन को। फिर हम समझने का प्रयास करेंगे यूरोप में समाजवाद का आना और अंत में हम देखेंगे समाजवाद के लिए समर्थन। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे सामाजिक परिवर्तन का युग और जानेंगे इस युग को लाने के लिए प्रयास करने वाले उदारवादी, रेडिकल और रूढ़िवादी के बारे में समझेंगे कि आखिर ये हैं कौन। हेलो स्टूडेंट्स, मैं मनीष शंकर तिवारी और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं e-Classes by Manish sir. कक्षा 9 को पढ़ते हुए भी हमको काफ़ी टाइम बीत गया और कक्षा 9 का जो बदला हुआ सिलेबस है मध्य प्रदेश बोर्ड के लिए, उसमें इतिहास भाग से हमने शुरुआत की थी। हमने फ्रांसीसी क्रांति से कक्षा 9 का सामाजिक विज्ञान विषय पढ़ना आरंभ किया था। अच्छा, आपको एक बात बता दूं, आप लोगों को ये तो पता है ना कि आपके कुल कितने सब्जेक्ट हैं नाइन्थ क्लास में। जो बच्चे कक्षा 8 उत्तीर्ण होकर कक्षा 9 में आए हैं, मैंने कुछ बच्चों से बात की तो उनको अभी जानकारी नहीं है कि नाइन्थ क्लास में कुल सब्जेक्ट कितने हैं। जितनी किताबें मिली हैं उनको सब्जेक्ट में काउंट कर ले रहे हो आप लोग। तो आपको बता दूं मैं कि जो सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत आप लोगों को 4 किताबें मिली हैं, इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र की। भले ये किताबें 4 हैं, लेकिन आपका सब्जेक्ट जो है कक्षा 9 के लिए वो एक ही है, सामाजिक विज्ञान। मतलब इन चारों किताबों से एक ही पेपर होगा। ऐसा नहीं है कि आप 4 किताबें पढ़ोगे तो उनके लिए 4 अलग-अलग एग्जाम में पेपर देने होंगे, ऐसा कतई नहीं है। इसलिए आपको बता दें, आपके कक्षा 9 में कुल विषय 6 ही हैं और 4 किताबें एक विषय सामाजिक विज्ञान की हैं। उन 4 किताबों में से इतिहास किताब जिसका शीर्षक है भारत एवं समकालीन विश्व भाग 1, भाग 2 हम 10वीं में पढ़ेंगे। तो ये इसी किताब के अंतर्गत, इस इतिहास के अंतर्गत हमने शुरुआत काहे से की थी? हमने शुरुआत की थी फ्रांसीसी क्रांति से। बहुत लंबा चैप्टर था, काफ़ी बार उसके बारे में समझा सुना, लेकिन एक बात है, फ्रांसीसी क्रांति ने केवल फ्रांस के लिए नहीं, यूरोप के लिए ही नहीं, संपूर्ण दुनिया के लिए, सारे जहान के लिए संघर्ष के रास्ते खोल दिए, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के लिए। उसने सामाजिक संरचना में बदलाव के एक नए युग का सूत्रपात किया। किसने? फ्रांसीसी क्रांति। तो इसी के अंतर्गत आप जो यहाँ पर देख रहे हैं, इसमें आपको ये जो पांच चैप्टर हैं, जिनमें से ऊपर के दो चैप्टर हमको आज पढ़ लेना है, सामाजिक परिवर्तन का युग और उस परिवर्तन के जो वाहक थे वे थे उदारवादी, रेडिकल और रूढ़िवादी। वे किस तरह के लोग थे, उनकी रीति नीति क्या थी, वह किस तरह से कार्य करना चाहते थे, चलिए हम उसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं सामाजिक परिवर्तन का युग। जैसा कि आपकी किताब में हेडिंग दिया हुआ है, पिछले अध्याय में आपने फ्रांसीसी क्रांति के बाद यूरोप में फैलते जा रहे स्वतंत्रता और समानता के शक्तिशाली विचारों के बारे में पढ़ा। आपने बहुत अच्छे से फ्रांसीसी क्रांति को देखा। फ्रांसीसी क्रांति में आपने देखा कि निरंकुश राजतंत्र का खात्मा करके वहाँ पर प्रजातंत्र की स्थापना की गई, गणतंत्र की स्थापना की गई। वहाँ पर जो अलग-अलग तरह के लोग रहते थे, विशेषाधिकार वाले और कुछ लोग शोषित और दमित। शोषित और दमित लोगों ने वहाँ पर क्रांति की और स्वतंत्रता, समानता, इन विचारों के आधार पर बंधुत्व के विचारों को लेकर के एक नए युग की सूत्रपात कर दी। फ्रांसीसी क्रांति के बाद में यूरोप में भी फ्रांस के वही विचार यत्र तत्र सर्वत्र प्रसारित एवं प्रचारित होने लगे। फ्रांसीसी क्रांति ने सामाजिक संरचना के क्षेत्र में आमूल परिवर्तन की संभावनाओं का सूत्रपात कर दिया था। आमूल परिवर्तन मतलब सिरे से आखिरी तक संपूर्ण परिवर्तन की संभावनाओं का सूत्रपात कर दिया। संपूर्ण परिवर्तन मतलब हम लोग हमारे देश में सुनते हैं कि राजा सनकी हुआ करते थे, राजा निरंकुश हुआ करते थे, सुनते हैं अक्सर। ऐसा यूरोप में भी था। फ्रांस के बारे में आप लोग जान ही चुके हैं कि फ्रांस में जो गरीब जनता थी वह किस तरह से कुलीन वर्गों और पादरियों, पादरियों मतलब जो धर्म के ठेकेदार थे वहाँ पर, जो धार्मिक संस्थाओं के प्रतिनिधि थे वहाँ पर, उनके जो उनकी अय्याशियों के बोझ तले दबे हुए थे। ये हाल केवल फ्रांस में नहीं था, ये हाल सारे यूरोप में था, एशिया में था, भारत में भी यही चीज़ थी। लेकिन भारत में चूंकि अंग्रेजों का शासनकाल था तो अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ाई के मामले में जब हम आगे कूदे तो हमारी ये सामाजिक कुरीतियों थोड़ा सा उन पर पर्दा पड़ गया। लेकिन अपन बात कर रहे हैं यूरोप की कि यूरोप में समाजवाद का आगमन कहाँ से हुआ। तो समाजवाद के आगमन का जो गेटवे था, जो द्वार था, वो क्या था? फ्रांसीसी क्रांति। फ्रांसीसी क्रांति के खत्म होते ही फ्रांसीसी क्रांति के जो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के विचार थे, वे फ्रांस की सीमाओं को तोड़कर यूरोप और यूरोप की सीमाओं को तोड़कर एशिया और संपूर्ण विश्व में प्रसारित और प्रचारित होने लगे। और लोगों को ये लगने लगा कि भाई राजतंत्र जो निरंकुश है उससे मुक्ति पाई जा सकती है। सदियों से जो लोग शोषित और दमित थे उनको ये लगता था कि हमारी नियति यही हो गई है, लेकिन फ्रांस की क्रांति के बाद ये लगने लगा कि नहीं, गरीबों के लिए भी स्वतंत्रता होती है, दलित एवं श्रमित लोगों के लिए भी समानता होती है और राष्ट्र में रहने वाले महिला एवं पुरुष सभी के प्रति समानता और बंधुत्व की भावना होती है। जैसा कि आप पढ़ चुके हैं, 18वीं शताब्दी से पहले फ्रांस का समाज मोटे तौर पर एस्टेट्स और श्रेणियों में बटा हुआ था। समाज की आर्थिक और सामाजिक सत्ता पर कुलीन वर्ग और चर्च का नियंत्रण था। हम लोगों ने इसको बहुत अच्छे से समझा है ना कि राजा ने कुलीन वर्गों को और पादरियों को, ये पहले और द्वितीय स्टेट के थे, पादरी जो थे प्रथम स्टेट्स के अंतर्गत आते थे और कुलीन जो है वह द्वितीय स्टेट्स के अंतर्गत आते थे। लेकिन जो तृतीय स्टेट था वो तीन भागों में बटा था। तो अमीरों और शिक्षितों ने, वकीलों ने वहाँ पर हड़ताल आंदोलन करते करते और वहाँ पर क्रांति का सूत्रपात कर दिया। तो उस समय जब अपन ने 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में फ्रांसीसी समाज उस अध्याय को पढ़ा था, तब हमारी समझ में बहुत अच्छे से आ गया था कि फ्रांस की समाज की आर्थिक व्यवस्था और सामाजिक व्यवस्था, मतलब आर्थिक सत्ता और सामाजिक सत्ता पर कुलीन वर्ग का और चर्च का नियंत्रण है, क्योंकि वे कर लेते भी थे और करों का उपभोग भी करते थे। जैसा कि हमने एक चित्र में बनाया था ना, मकड़ा और मक्खी वाला सिस्टम, कि मकड़ी के जाल में मक्खी फंस जाती है तो वह मक्खी उसको धीरे-धीरे चुन चुन के खाती है, धीरे-धीरे उसकी स्किन में से निकाल निकाल के निकाल निकाल के और मक्खी का खात्मा करती है। इसी तरह से फ्रांस में कुलीन वर्ग के जो लोग होते थे वह किसान का धीरे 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 करके शोषण किया करते थे, उससे टैक्स लेकर के वो कुलीन और पादरी वर्ग के लोग लिया करते थे। ये चीज़ हम अभी तक समझ चुके हैं। आगे हम देखते हैं लेकिन क्या हुआ था ये देखते हैं हम। ये जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है ये एक पुरानी सी दीवार पर फ्रांसीसी क्रांति का नारा लिखा हुआ है। मतलब क्रांति के दौर में फ्रांस का झंडा बनाते हुए एक नारा तैयार किया गया था, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व पर सारे फ्रांसवासियों का समान अधिकार है। इस नारे के साथ में वहां पर क्रांति हुई, लेकिन इस क्रांति के बाद वहां पर संरचनात्मक बदलाव संभव दिखाई देने लगे। मतलब वहां ये लगने लगा कि अब टाइम फॉर चेंज आ चुका है। ये जो फ्रांस 18वीं शताब्दी के पहले जो लोअर क्लास थी, जो निम्न श्रेणी थी, जो तृतीय स्टेट्स था, उनके लोगों को आंसू पोंछने के लिए लोग नहीं मिलते थे, निरंतर दुखी रहा करते थे, करों के बोझ के तले दबे रहते थे। फ्रांसीसी क्रांति के बाद टाइम फॉर चेंज हुआ, बदलाव आया और मुस्कुराने के लिए उनके पास में अवसर उपलब्ध होने लगा। उनको लगने लगा यूरोप के लोगों को कि हाँ, अब हमारी स्थिति में सुधार हो सकता है। यूरोप और एशिया सहित दुनिया के बहुत सारे हिस्सों में व्यक्तिगत अधिकारों के स्वरूप और सामाजिक सत्ता पर किसका नियंत्रण हो, इस बात पर चर्चा छिड़ गई।
लोग ये आपस में बहस करने लगे, चर्चा करने लगे कि आखिर मौलिक अधिकारों का स्वरूप क्या होना चाहिए, समाज की सत्ता किसके हाथ में होना चाहिए। इन चीज़ों पर वहाँ चर्चाएं होने लगी। फ्रांसीसी क्रांति की समाप्ति हो चुकी थी। अब यूरोप के अन्य देशों में भी फ्रांस जैसी ही स्थितियां थीं। जो वहाँ पर निम्न क्लास के लोग थे वो शोषित थे। वहाँ पर भी कुलीन वर्ग का समाज पर नियंत्रण था और इस तरह से पैसा होने के कारण आर्थिक सत्ता भी उनके पास में थी। समाज तंत्र के जो डोरी थी नियंत्रण की, वो उनके हाथ में होने के कारण वे राज दरबार के भी निकट हुआ करते थे। ऐसी स्थिति में जब फ्रांसीसी क्रांति हो गई तब लोगों को लगने लगा कि अब व्यक्तिगत अधिकारों को पुनर्परिभाषित करने की ज़रूरत है, फिर से परिभाषित करने की आवश्यकता है। आखिर जो गरीब है, जो महिलाएं हैं, जो कामकाजी किसान हैं, उनका शोषण कब तक किया जा सकता था? और फ्रांसीसी क्रांति के बाद उनको दिखने लगा कि जब फ्रांस के किसान, जब फ्रांस के मजदूर, फ्रांस के गरीब गुरबे अपनी आज़ादी की लड़ाई लड़ सकते हैं और जीत सकते हैं, तो हम लोग क्यों नहीं? और इसी के साथ में यूरोप में शुरू होता है बदलाव का एक नया युग, एक नई विचारधारा आरंभ होती है। अच्छा, ये बदलाव के लिए भी अलग-अलग तरह के विचार होते हैं। अलग-अलग तरह से मतलब क्या होता है कि कुछ लोग ये चाहते हैं कि इस तरीके से बदलाव हो, कुछ लोग बोलते हैं नहीं नहीं नहीं, इस रास्ते से जाकर बदलाव ठीक होगा, कुछ लोग बोलते हैं नहीं अपन इस रास्ते से चलते हैं, कुछ शॉर्टकट लेना चाहते हैं, कुछ डायरेक्ट एक्शन करना चाहते हैं। तो वहाँ पर अलग-अलग विचारधारा वाले लोग बनकर तैयार हो गए, समूह बन गए। उन समूहों को अलग-अलग नामों से संबोधित किया जाने लगा। चलिए हम आगे देखते हैं। भारत में भी राजा राममोहन राय और डेराजियो ने फ्रांसीसी क्रांति के महत्व का उल्लेख किया। और भी बहुत सारे लोग क्रांति के बाद यूरोप की स्थितियों के बारे में चल रही चर्चा और बहस में कूद पड़े। आगे चलकर उपनिवेशों में घटी घटनाओं ने भी इन विचारों को नया रूप प्रदान करने में योगदान दिया। तो भारत में राजा राममोहन राय और डेराजियो ने फ्रांसीसी क्रांति के महत्व का काफ़ी उल्लेख किया और धार्मिक पुनर्जागरण की जो प्रेरणा थी, सामाजिक पुनर्जागरण की जो प्रेरणा थी, राजा राममोहन राय को फ्रांसीसी क्रांति से मिली। इसके बाद फ्रांसीसी क्रांति के बाद जैसा कि हम चर्चा कर चुके हैं कि यूरोप में लोग बहस कर रहे थे, तो उन बहसों में और भी लोग शामिल होने लगे। मतलब वे लोग भी चर्चा में शामिल होने लगे कि किस तरह का समाज होना चाहिए और किस तरह की आर्थिक व्यवस्था होनी चाहिए, किस तरह की शासन तंत्र चलाया जाना चाहिए। इन सारे विषयों पर विचार विमर्श होने लगा। मगर जैसा कि मैंने बताया कि इस परिवर्तन के वाहक अनेक लोग थे। इस परिवर्तन के सूत्रपात करने के लिए अनेक संगठन मतलब समूह तैयार हो चुके थे। यूरोप में भी कुछ लोग आमूल समाज परिवर्तन के पक्ष में नहीं थे। मतलब जो व्यवस्था चल रही थी, कुछ लोग ऐसे थे जो ये कहते थे नहीं नहीं, सारी चीज़ें एकदम से मत बदलो, थोड़ा-थोड़ा करके चेंज करते रहो, एक दिन पूरा चेंज हो जाएगा। इस सवाल पर सबकी अलग-अलग राय थी।
बहुत सारे लोग बदलाव के लिए तो तैयार थे, लेकिन वह चाहते थे कि यह बदलाव धीमी गति से हो, जबकि एक खेमा मानता था समाज का आमूल पुनर्गठन जरूरी है, स्पीड से हो, अच्छा हो और संपूर्ण परिवर्तन हो, मतलब कोई गुंजाइश ना बचे कि फिर से कोई शोषण या दुर्व्यवहार जैसी स्थिति निर्मित हो। इन्हीं में से इनकी जो कार्यप्रणाली थी, वर्किंग स्टाइल थी, शैली थी काम करने की, उनके आधार पर कुछ कंजर्वेटिव थे तो कुछ उदारवादी थे। कंजर्वेटिव को हम रूढ़िवादी कह सकते हैं, हिंदी में रूढ़िवादी, अंग्रेजी में कंजर्वेटिव। और एक दूसरा खेमा था उदारवादियों का, जिनको हम अंग्रेजी में लिबरल कहते हैं, जबकि आमूल परिवर्तनकारी जो थे वो कहलाते थे रेडिकल्स। इन सारे के सारे जो समूह थे, चाहे वो कंजर्वेटिव्स का हो या Liberals का हो या रेडिकल्स का हो, सभी लोग अपने अपने तौर तरीकों से समाधान करने के पक्ष में रहा करते थे। उस समय के संदर्भ में इन शब्दों का क्या मतलब था, इन राजनीति की इन धाराओं में क्या फ़र्क थे और कौन-कौन सी ऐसी बातें थीं जो समान थीं। यहाँ हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि इन शब्दों का अर्थ हर काल और परिवेश में एक जैसा नहीं होता है। तो यहाँ पर यूरोप में सामाजिक, आर्थिक एवं सत्तात्मक परिवर्तन के लिए तीन तरह के समूह हमारे सामने निकल कर आए हैं। एक है रूढ़िवादी समूह, जिन्हें हम Conservatives कहते हैं, एक है उदारवादी मतलब लिबरल, और तीसरा है रेडिकल्स यानी आमूल परिवर्तनकारी। ये तीनों जो शब्दावली हैं, ये तीनों जो शब्द हैं, समय के साथ साथ इनमें चेंजेस आ गया है। इंग्लैंड में अभी भी लेबर पार्टी है, इंग्लैंड में अभी भी Conservatives हैं, यूरोप में अभी भी ये दल इस नाम से चलते हैं, लेकिन कहते हैं ना, देश काल, समय और परिस्थिति के अनुसार नाम वही रहता है, लेकिन कार्यप्रणाली बदलने के कारण इनके अर्थ बदल जाते हैं। हमने लोकतंत्र क्या और लोकतंत्र क्यों विषय पढ़ा ना, उसमें जैसा कि लिंगदोह मैडम ने अपने स्टूडेंट्स को समझाते हुए बोला था कि समय के हिसाब से, जैसे कंप्यूटर शब्द का उन्होंने उदाहरण दिया था कि कंप्यूटर का जो बेसिक अर्थ होता है वह गणना करना, मतलब कैलकुलेशन की एक स्ट्रॉन्ग मशीन थी वो, एक स्ट्रॉन्ग डिवाइस थी वो, लेकिन समय के हिसाब से उसमें कैलकुलेशन के साथ ही उसमें सारे काम होने लगे दुनिया के। ये जो आप मुझसे रूबरू हैं, इसमें कंप्यूटर का बहुत बड़ा योगदान है। तो इस तरह से किसी भी शब्द का समय के साथ, देशकाल के साथ उसके अर्थ व्यापक होते जाते हैं, परिवर्तित होते जाते हैं। ऐसे ही रेडिकल, उदारवादी और रूढ़िवादी शब्दों के अर्थ भी परिवर्तित होते रहे हैं। चलिए हम आगे समझते हैं। इस अध्याय में हम 19वीं शताब्दी की कुछ महत्वपूर्ण राजनीतिक परंपराओं का अध्ययन करेंगे और देखेंगे कि उन्होंने परिवर्तन के संदर्भ में क्या असर डाला। 19वीं शताब्दी, आपको बता दूं 19वीं शताब्दी ये कौन सी शताब्दी चल रही है? 21वीं शताब्दी, मतलब 2100 आने वाला है इसलिए 21वीं शताब्दी। 1800 आने वाला होता है तो 18वीं शताब्दी। यहाँ बात हो रही है 19वीं शताब्दी की, मतलब सन 1801 से सन 1900 के बीच की बात हो रही है। तो 19वीं शताब्दी की कुछ महत्वपूर्ण राजनीतिक परंपराओं का अध्ययन करेंगे, जिसमें रेडिकल्स के बारे में, उदारवादियों के बारे में और रूढ़िवादियों के बारे में हम समझेंगे और देखेंगे कि उन्होंने इन परंपराओं में क्या अंतर किया, इनके परिवर्तन से क्या प्रभाव आया, इनसे क्या असर पड़ा वहाँ की राजनीति में। ये जो आप मैप यहाँ पर देख रहे हैं, ग्लोब को इस तरह से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट करते हुए, इसमें लगभग बहुत सारे देशों के फ्लैग दिखा रहे हैं ना, तो इन सारे देशों में लगभग इस तरह की विचारधाराएं हैं जो परिवर्तन के संदर्भ में अपना प्रभाव डालती हैं। चलिए हम देखते हैं, और जब हम उसको पढ़ लेंगे तो इसके बाद हम एक ऐसे ऐतिहासिक घटना पर अपना ध्यान केंद्रित करेंगे जिसमें समाज के रेडिकल पुनर्गठन का एक गंभीर प्रयास किया गया, और वह घटनाक्रम है रूस में हुई क्रांति, जिसके फलस्वरूप समाजवाद 20वीं सदी का स्वरूप तय करने वाला सबसे महत्वपूर्ण और शक्तिशाली विचारों की श्रृंखला का हिस्सा बन गया। हमने रेडिकल्स नाम सुना, आमूल परिवर्तनवादी, हमने उदारवादी नाम सुना और हमने सुन लिया रूढ़िवादी। एक नया शब्द अब भी आ गया, वो कौन सा शब्द है? समाजवाद। आपको बता दूं कि 19वीं शताब्दी यानी 1801 से 1900 के बीच में ये जो तीनों विचारधाराएं थी, कौन-कौन सी? रूढ़िवाद, रूढ़िवादी विचारधारा के लोग, उदारवादी विचारधारा के लोग और रेडिकल्स। इनके अलावा एक और विचारधारा जो समाजवाद के नाम से जानी जाती है, इसने यूरोप में रूस के माध्यम से इसकी एक अलग पहचान बनी। मतलब ये तीनों विचारधाराएं जो रूढ़िवादी, उदारवादी और रेडिकल्स थे, ये 19वीं शताब्दी में प्रभावी रहे। तो समाजवाद ने 20वीं शताब्दी मतलब सन 1901 से सन 2000 तक की जो राजनीतिक थी उसको प्रभावित कर दिया। और आप देखते हैं कि उसके बाद सारी दुनिया में समाजवाद अलग तरीके से परिभाषित होने लगा। आपको मालूम होगा कि हमारा देश भी समाजवादी गणतंत्रात्मक है, पंथ निरपेक्ष होने के साथ। तो हमारा देश का जो समाजवाद है वो किसी राष्ट्र का, यूरोप का या ऑस्ट्रेलिया का या अफ्रीका का कहीं अन्य समाजवाद की कॉपी पेस्ट नहीं है, फोटोकॉपी नहीं है। हमारा समाजवाद हमारे देश के समाज, आचार विचार और सामाजिक संरचना के आधार पर समाजवाद है। उसकी चर्चा हम कभी बाद में करेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं यूरोप में समाजवाद के आगमन के लिए और उसके लिए प्रयास करने वाले रेडिकल्स, Liberals और Conservatives की विचारधारा को समझने के लिए। चलिए देखते हैं। तो ये सामाजिक परिवर्तन का युग आप लोगों ने देखा और अब हम शुरू करने जा रहे हैं उदारवादी, रेडिकल और रूढ़िवादी के लिए। सबसे पहले हम समझ लेते हैं उदारवादी को। समाज परिवर्तन के समर्थकों में एक समूह था उदारवादियों का। जैसे कि हम पहले चर्चा कर चुके हैं कि समाज में व्यापक परिवर्तन के लिए अलग-अलग तरह के समूह कार्यरत थे, जिनमें एक समूह कौन सा था? उदारवादियों का। अच्छा, उदारवादियों की जो विचारधारा थी, क्या थी आपके एग्जाम में आ सकता है। देखिए कि मान लो आ गया कि उदारवादियों की कार्यशैली लिखिए, तो कोई तीन कार्यशैली लिखिए, तो इस तरह की चीज़ें आ सकती हैं। तो आपको बता दूं कि उदारवादी जो थे वे एक ऐसा राष्ट्र चाहते थे जिसमें सभी धर्मों को बराबरी का सम्मान मिले और जगह मिले। अच्छा, क्या आप जानते हैं कि उस समय यूरोप के देशों में प्रायः किसी एक धर्म को ही ज़्यादा महत्व दिया जाता था? जानते हैं कि नहीं? नहीं जानते तो आप ये समझ लीजिए कि ब्रिटेन की सरकार उस समय चर्च ऑफ इंग्लैंड का समर्थन करती थी, जबकि ऑस्ट्रिया और स्पेन कैथोलिक चर्च के समर्थक थे। कैथोलिक चर्च क्या होती हैं, प्रोटेस्टेंट क्या होते हैं और ऑर्थोडॉक्स क्या होते हैं, इसके बारे में हम अगले वीडियो में समझेंगे जब वह कंटेंट आएगा तब। अभी आपके लिए इतना समझना काफ़ी है कि यहाँ पर दो तरह की चर्चा आपके सामने आ चुकी हैं। एक ब्रिटेन सरकार जिसको मानती थी वो चर्च ऑफ इंग्लैंड, और स्पेन और ऑस्ट्रिया के जो सरकारी व्यवस्था जिसको मानती थी वो थी कैथोलिक चर्च। दैट मीन्स यहाँ पर ईसाई धर्म का बोलबाला था। जबकि उदारवादी लोग क्या चाहते थे? उदारवादी लोग ये चाहते थे कि केवल ईसाई धर्म को, मतलब केवल राज्य समर्थित धर्म को ही महत्व ना मिले, बल्कि सारे धर्मों को, वहाँ पर मुस्लिम्स भी थे, वहाँ पर बुद्धिस्ट भी थे, उनको भी उतना ही सम्मान और सत्ता और समाज में भागीदारी और जगह मिले। ये कौन चाहता था? उदारवादी। मतलब उदारवादी सर्वधर्म समभाव चाहते थे। उदारवादी समूह जो था वह वंश आधारित शासकों की अनियंत्रित सत्ता के भी विरोधी थे। वंश आधारित शासक मतलब दादा राजा थे तो पिताजी राजा बन गए, पिताजी राजा हैं तो पुत्र राजा बन जाएगा, पुत्र राजा है तो पुत्र का पुत्र राजा बन जाएगा। इस तरह से एक वंशावली में बाप राजा था, इसलिए उस खानदान में जितने भी बाप के बाद बेटा हुआ, बेटा के बाद बेटा हुआ, फिर उसका बेटा हुआ, ये राजा ही बनेंगे, भले वो योग्य हों या ना हो। तो ये लोग इस तरह की जो राजशाही थी वो भी अनियंत्रित थी, उसके सख्त विरोधी थे। वो चाहते थे कि इस पर रोक लगे और वे सरकार के समक्ष व्यक्ति मात्र के अधिकारों की रक्षा के पक्षधर थे। उदारवादी ये चाहते थे कि शासन के समक्ष व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा, उसके मौलिक अधिकारों की रक्षा हो, उसको बोलने की स्वतंत्रता मिले, उसको काम करने की स्वतंत्रता मिले, उसको शिक्षा की स्वतंत्रता मिले, उसको धार्मिक स्वतंत्रता और समानता का, का अधिकार मिले। ये कौन चाहता था? उदारवादी समूह के लोग चाहते थे।
और उनका कहना था, सरकार को किसी के अधिकारों का हनन करने या छीनने का अधिकार नहीं दिया जाना चाहिए। मतलब उदारवादी समूह के जो लोग थे उनका कहना साफ था कि किसी भी सरकार, किसी भी शासन के पास में यह अधिकार होना ही नहीं चाहिए कि वह जनता को दिए जाने वाले अधिकारों का हनन करे या उन अधिकारों को छीनने की, छीनने का दुस्साहस करे। ये उदारवादी समूह के लोग चाहते थे। तो उदारवादियों के बारे में यदि आपको लिखने को आता है तो मेन चीज़ क्या थी? पहला, वे धार्मिक स्वतंत्रता के हामी थे। दूसरा, वे निरंकुश राजतंत्र जो वंश आधारित थी, मतलब वंशावली परंपरा के विरोधी थे। दूसरी बात हो गई। तीसरी बात, वे व्यक्ति मात्र के अधिकारों की रक्षा करना चाहते थे। वे चाहते थे कि राज्य ये जिम्मेदारी ग्रहण करे कि व्यक्तियों की स्वतंत्रता, समानता का हक उनको दिया जाएगा, उनसे छीना नहीं जाएगा। तो ये उदारवादी समूह की कार्यशैली हो गई। तो यह समूह प्रतिनिधित्व पर आधारित एक ऐसी निर्वाचित सरकार के पक्ष में था जो शासकों और अफसरों के प्रभाव से मुक्त हो और प्रशिक्षित न्यायपालिका द्वारा स्थापित किए गए कानूनों के अनुसार ही कार्य चलाए। तात्पर्य यह है कि उदारवादी समूह के बारे में जैसा कि अपन जानते हैं कि वे धार्मिक स्वतंत्रता, धार्मिक समानता के पक्षधर थे, व्यक्ति मात्र के अधिकारों के हामी थे और राजतंत्र के धुर विरोधी थे। इसके लिए उनके पास एक योजना थी और वो योजना क्या थी कि वे चाहते थे कि ऐसी न्यायपालिका हो जिसके ऊपर ना तो सिंहासन का नियंत्रण हो, ना ही किसी दमदार अफसर का नियंत्रण हो, और वह उनसे मुक्त न्यायपालिका हो जो स्वतंत्र और निष्पक्ष हो और उसी के अनुसार शासन अपना कार्य करे। मतलब निष्पक्ष और स्वतंत्र न्यायपालिका के ऊपर ना तो राजा का दबाव हो, ना ही किसी मंत्री या अफसर का दबाव हो, वह स्वतंत्र और निष्पक्ष रूप से कार्य करे। यह किसका कहना था? यह किसकी राजनीतिक सोच थी? उदारवादियों की। ठीक है ना? आप लोगों ने देखा कि उदारवादी समूह कितने अच्छे थे ना वो लोग। वो ये चाहते थे कि ना तो वंशावली के आधार पर राजा का बेटा राजा बने, ना रा-, योग्यता चाहते थे। मतलब ये नहीं कि राजा, राजा का बेटा राजा, फिर उसका बेटा राजा, फिर उसका बेटा राजा, फिर मतलब ये परंपरा चलती रहे, इसके वो विरोधी थे। दूसरी बात, वे लोग सर्व धर्म समभाव की बात करते थे। कितनी अच्छी बात है ना, हमको लग रहा है बहुत अच्छे लोग थे ये। तीसरी बात, ये लोग क्या करते थे, इनकी जो राजनीतिक सोच थी उसमें था कि व्यक्ति मात्र के अधिकारों को सुरक्षित रखने का पूरा दायित्व शासन का है, सत्ता का है। बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन सारी बातों को इनकी एक बात गुड़ गोबर कर दे रही थी, चौपट कर दे रही थी उदारवादियों की। वो क्या थी? वो ये थी कि ये लोकतंत्रवादी नहीं थे, ये अलोकतांत्रिक थे।
ये पूरी तरह से अलोकतांत्रिक थे। कैसे? जैसे फ्रांस की क्रांति आप लोग याद कीजिए। फ्रांस की क्रांति के समय पे क्या हुआ था? जब राजतंत्र को हटाया गया और उसकी जगह पर नेशनल असेंबली वाले लोग आए तो उन्होंने वोट देने का अधिकार किसे दिया? जो टैक्स दे सकता था। बस ये उदारवादी उसी भावना से ग्रसित थे। क्यों? क्योंकि ये उदारवादियों में अमीर लोग ही तो शामिल थे जिनके पास पैसा था लेकिन विशेष अधिकार नहीं था। इनके अंदर एक छटपटाहट थी कि कुलीन वर्ग को, सामंतों को, पादरियों को विशेष अधिकार मिल रहे हैं, हमारे पास भी पैसा है, हम भी बड़े आदमी हैं, हमको वो अधिकार क्यों नहीं मिल रहा है? इनको इस बात की चिंता नहीं थी कि मजदूर को, किसान को समानता का, स्वतंत्रता का, बंधुत्व का जो अधिकार है वो मिले या ना मिले। उनको चिंता इस बात की थी कि हम पैसे वाले हैं तो हमको राज दरबार में विशेष अधिकार प्राप्त क्यों नहीं है। बस सारी क्रांति इसी से शुरू हुई। हालांकि शुरुआत उन्होंने की और उस शुरुआत को एक्सेलरेट करके उस स्टार्टअप को यहाँ से जमीनी लेवल से गरीब गुरबों ने त्वरण किया, एक्सेलरेट किया और क्रांति का सही रास्ता पकड़ लिया, मंजिल के लिए सही रास्ता पकड़ लिया। तो उदारवादी जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं, हम वहां चलिए छोड़िए उस चर्चा को, हम उदारवादियों की बात कर रहे थे, उसी से लिंक्ड हैं हालांकि ये। तो ये उदारवादी बाकी बातें अच्छी कर रहे थे लेकिन ये लोकतंत्रवादी नहीं थे। कैसे ये अलोकतांत्रिक थे, चलिए हम इसको और समझ। पर यह समूह लोकतंत्रवादी नहीं था, मतलब डेमोक्रेट नहीं था। ये लोग सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी सभी नागरिकों को वोट का अधिकार देने के पक्ष में कतई नहीं थे। ये नहीं चाहते थे कि जितने भी नागरिक हैं, चाहे गरीब हो, चाहे अमीर हो, चाहे महिला हो या पुरुष हो या हिंदू हो या मुस्लिम हो, बुद्धिस्ट हो, कैथोलिक हो, प्रोटेस्टेंट हो, ऑर्थोडॉक्स हो, कोई भी हो, सबको वोट डालने का अधिकार होना चाहिए। लेकिन ये कहते थे नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो फिर इनकी क्या राय थी, फिर ये क्या चाहते थे आखिर? तो उनका मानना था कि वोट का अधिकार उसको मिले जिसके हाथ में नोट हो। समझ में आया ना? ये तस्वीर आपको दिख रही है कि ये बंदा नोट लेके खड़ा है, यूरो हाथ में है इसके। तो जिनके पास संपत्ति है, जो टैक्स देता है, उसको ही वोट डालने का अधिकार मिले, ये कहना था उदारवादियों का। यहां पर आप देख रहे हैं कि एक हाथ जो ये नागरिक है, जो पैसे वाला है, ये पैसे लेकर आता है, तब उदारवादी, उदारवादी बोले तो लिबरल, तब ये Liberals जो हैं अपना हाथ आगे बढ़ाते हैं बैलेट बॉक्स के साथ में कि हाँ अब आप वोट दे सकते हैं, चुनाव के लिए सरकार चुन सकते हैं। तो अब आप लोग खुद सोचिए, जो पैसे वाला होगा वो अपने हित साधन करने वाले शासकों को चुनेगा या गरीब जनता के गरीब जनता के भला करने वाले शासकों को चुनेगा, है कि नहीं? तो यहीं से उदारवादियों की ये जो मानसिकता है ये पकड़ में आती है कि उनका मानना था कि वोट का अधिकार केवल संपत्तिधारियों को मिलना चाहिए, गरीब गुरबों का लोकतंत्र में कोई स्थान नहीं है। ये उदारवादियों की सोच थी। यहाँ आ गए उदारवादियों की बात समझ लिए। अब हम देखते हैं रेडिकल्स को। उदारवादियों के विपरीत रेडिकल समूह के लोग एक ऐसी सरकार के पक्ष में थे जो देश की आबादी के बहुमत के समर्थन पर आधारित हो। मतलब इस तरह से देश की आबादी जो है वह मतदाता हो और वो जिसको सपोर्ट करे वो उसकी सरकार बनाए। इनमें से बहुत सारे लोग महिला मताधिकार आंदोलन के भी समर्थक थे। मतलब रेडिकल्स लोग लोकतंत्रवादी थे, ये बात समझ में आती है। उदारवादी क्या चाहते थे कि सिर्फ उनको ही वोट देने का हक मिले जो नोट खर्च करने के लिए तैयार हों। लेकिन इस व्यवस्था के विपरीत रेडिकल क्या चाहते थे कि देश का हर एक व्यक्ति जो वोट डालने की उम्र तक पहुंच जाता है उसको वोट डालने का अधिकार मिले, उसको मत देने का अधिकार मिले और उसके मत के आधार पर ही सदस्यों का निर्वाचन हो। फिर उन निर्वाचित सदस्यों में से ही विधायिका का निर्माण हो और इस विधायिका के पास में वह शक्ति हो कि वह कार्यपालिका का निर्माण करे, वह शासन व्यवस्था को चलाए, ठीक है ना। इन्हीं में से, इन्हीं रेडिकल्स में से बहुत सारे लोग महिला मताधिकार आंदोलन के भी समर्थक थे। अच्छा, महिला मताधिकार आंदोलन क्या था? महिला मताधिकार आंदोलन मतलब फ्रांस में आप लोगों ने देखा था कि महिला एवं पुरुषों दोनों ने क्रांति साथ में की, लेकिन जब सत्ता मिली तो पुरुषों ने महिलाओं को वोट देने का ही अधिकार नहीं दिया। जब वोट देने का अधिकार नहीं मिला तो महिलाओं ने अपने लिए वोट हासिल करने के लिए, वोट का अधिकार हासिल करने के लिए आंदोलन शुरू किए। तो इन रेडिकल्स में से बहुत सारे लोग भी महिला मताधिकार आंदोलन के समर्थक थे। मतलब हम ये कह सकते हैं कि उदारवादियों के विपरीत रेडिकल लोकतंत्रवादी थे, डेमोक्रेटिक थे, ठीक है। अब इनमें एक चीज़ और आती है, देखिए उदारवादियों में और रेडिकल्स में, जैसे कि हमने पाठ की शुरुआत में कहा था ना कि इनमें वर्किंग स्टाइल में भिन्नताएं हैं लेकिन कुछ समानताएं भी हैं। क्या भिन्नताएं हैं और क्या समानताएं, हम ये बहुत ध्यान से देखें तब समझ में आएगा। उदारवादियों का आपके समझ में आया ना कि उदारवादी धार्मिक संभाव के पक्षधर थे, उदारवादी निरंकुश राजतंत्र जो वंशाधि वंशावली पर आधारित थी उसके विरोधी थे, नागरिक अधिकारों के फेवर करते थे, लेकिन लोकतंत्रवादी नहीं थे, अलोकतांत्रिक थे। रेडिकल्स जो थे वो लोकतांत्रिक थे। उदारवादियों के विपरीत यह लोग बड़े जमींदारों और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त किसी भी तरह के विशेषाधिकार के खिलाफ थे।
ये बिल्कुल नहीं चाहते थे कि जमींदारों को या जो रिच बिजनेसमैन है, बड़े बिजनेसमैन हैं, उनको कोई शासन की तरफ से विशेष अधिकार प्राप्त हो। बिल्कुल भी इस तरह के वे फेवर में नहीं थे। लेकिन एक चीज़ और, ये लोग निजी संपत्ति के विरोधी नहीं थे। ये लोग ये चाहते थे कि संपत्ति का संकेंद्रण ना हो, संपत्ति किसी एक व्यक्ति के पास या किसी एक समूह विशेष के पास में एकत्रित होकर ना रहे, ये रेडिकल्स लोग चाहते थे। दैट मीन्स रेडिकल्स की एक विशेषता निकल कर आई, ये लोकतंत्रवादी थे। दूसरी विशेषता ये आई कि ये समानतावादी थे। समानता मतलब बड़े जमींदारों या संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त विशेष अधिकारों के खिलाफ थे। निजी संपत्ति के विरोधी नहीं थे, क्योंकि इनमें भी काफ़ी लोग संपत्तिधारी थे रेडिकल्स में, लेकिन ये लोग ये नहीं चाहते थे कि जो संपत्ति है, जो धन या पैसा है, वो किसी एक समूह या किसी एक व्यक्ति के पास में केंद्रित हो, वह समाज में विकेंद्रित हो जाए धन, ऐसी व्यवस्था के वे पक्षकार थे। अब बात करते हैं हम रूढ़िवादियों की। उदारवादी समझ में आया हमको, और हमको समझ में आ गया क्या, रेडिकल्स। तो मतलब हमको ये समझ में आ गया कि उदारवादी थे और, और रेडिकल्स। अच्छा, इन लोगों में असमानता वाली बात क्या है? उदारवादी अलोकतांत्रिक थे, जबकि, जबकि रेडिकल लोकतांत्रिक थे। ये बात समझ में आई। लेकिन इन दोनों में अगर आपसे ये बोले कि समानता वाली बात क्या है, तो क्या समानता है उदारवादियों में और रेडिकल्स में, यानी आमूल परिवर्तनवादियों में क्या समानता दिखी आपको? मुझे तो एक समानता दिखी कि दोनों जो है पैसे के पक्षधर थे। उदारवादी जो थे वे पूरे तरीके से खुल के फेवर में थे कि जिसके पास पैसा होगा वही वोट देगा, लेकिन रेडिकल्स जो थे ये दबे रूप से फेवर कर रहे थे। ये खुलकर समर्थन नहीं कर रहे थे कि हाँ उदारवादियों की तरह खुलकर समर्थन नहीं कर रहे थे, लेकिन ये भी ये कहते थे कि संपत्ति हो अच्छी बात है, लेकिन एक ही व्यक्ति के पास ना हो, सबके पास थोड़ी-थोड़ी हो। मतलब पूंजीवादी मानसिकता तो इन रेडिकल्स की भी थी और उदारवादियों की तो खुलेआम थी। चलिए एक और समूह बचता है रूढ़िवादी, उनको और समझ लेते हैं। हालांकि नाम से आप लोग कुछ कुछ गैस कर पा रहे होंगे, लेकिन वस्तुतः हम चलिए समझ लेते हैं। रूढ़िवादी की बात करें अगर हम, तो रूढ़िवादी तबका जो था वह रेडिकल और उदारवादी दोनों के खिलाफ था। मगर फ्रांसीसी क्रांति के बाद रूढ़िवादियों को भी बदलाव की जरूरत को स्वीकार करना पड़ा। रूढ़िवादी, जैसे कि नाम ही से ही पता चलता है कि ये लोग परंपरावादी थे। ये लोग ये नहीं चाहते थे कि पुरानी चीज़ों से जल्द से जल्द छुटकारा पा लें। ये ये भी नहीं चाहते थे कि राजा से एकदम से छुटकारा पा लो। ये अवसर दे देकर चाहते थे कि चलो ज्ञापन दे आओ साहब, हमको मौका दे दो, सर हमारे लिए छूट दे दो, इस तरह की सोच वाले थे। तो शुरुआत में 18वीं सदी के शुरुआत में तो ये रिजिड थे बिल्कुल, मतलब कंजर्वेटिव सोच जो थी, जो रूढ़िवादी सोच थी, वो ये कहते थे नहीं नहीं कोई बदलाव नहीं होगा, जो व्यवस्था है वह अच्छी, इसमें किसी तरह की कोई बदलाव की ज़रूरत है ही नहीं। लेकिन जब फ्रांस की क्रांति हुई और फ्रांस की क्रांति के बाद उन्होंने देखा रूढ़िवादियों ने कि यार ये तो फ्रांस पूरे ही बदल गया, गरीबों को अधिकार ही मिल गए यहाँ पे, तो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व तो बढ़िया नारे के साथ में ये लोग आगे आए और इन्होंने उसको हासिल भी कर लिया। तब इनको लगा कि हाँ अब बदलाव की ज़रूरत है और फिर ये लोग कहने लगे कि हाँ चलिए ठीक है, थोड़ा-थोड़ा बदलाव आप लोग चाहें तो कर सकते हैं। वो भी थोड़ा-थोड़ा बोला, ये नहीं बोला कि आप आमूल परिवर्तन कर दो। क्यों? क्योंकि यदि आमूल परिवर्तन बोलते हैं तो फिर ये रूढ़िवादी नहीं कहलाएंगे, क्या कहलाएंगे? रेडिकल कहलाने लगेंगे, है कि नहीं? तो इस तरह से रूढ़िवादियों की जो विचारधारा थी वह स्लो प्रोसेसिंग में थी। ये लोग अतीत से प्रेम करने वाले लोग थे, ये लोग चाहते थे कि कोई भी सुधार हो लेकिन क्रमशः धीरे-धीरे हो, एकदम से कोई बदलाव ना हो। आरंभ में तो ये बदलाव चाहते ही नहीं थे, लेकिन इनको बदलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई किसने? फ्रांसीसी क्रांति ने। फ्रांसीसी क्रांति के बाद हुए बदलाव ने रूढ़िवादियों की सोच में भी बदलाव कर दिया और वे भी मानने लगे कि चलिए ठीक है, आप लोग इसमें बदलाव कर सकते हैं। पुराने समय में यानी 18वीं शताब्दी में रूढ़िवादी आमतौर पर परिवर्तन के विचारों का विरोध करते थे। साफ-साफ कहते थे कि there will be no change, समाज में किसी परिवर्तन की आवश्यकता नहीं है, जो आज है वह समयानुसार धीरे-धीरे बदलकर हो गया है, भविष्य में भी स्वतः परिवर्तन प्राकृतिक रूप से हो जाएगा। लेकिन जैसा कि मैंने बताया, फ्रांसीसी क्रांति हुई, सफल हुई, तो 19वीं सदी के आते आते इन लोगों के विचारों में भी परिवर्तन होने लगा और ये भी मानने लगे कि हाँ कुछ परिवर्तन आवश्यक है, लेकिन उसके साथ-साथ वे यह भी चाहते थे कि अतीत का सम्मान किया जाए, अतीत को पूरी तरह से न ठुकराया जाए, बदलाव की प्रक्रिया धीमी हो। मतलब इन्होंने शर्तें लाद दी कि परिवर्तन करो भैया, अच्छी बात है, लेकिन ये बात ध्यान रखो कि अतीत का स्वागत करो, राजाओं को पूरी तरीके से नष्ट मत करो, राजाओं का सम्मान करो, नवाबों का सम्मान करो, सामंतों का सम्मान करो और उनमें व्यवस्थाओं को धीरे-धीरे बदलने के प्रयास करते रहो। ये सोच थी रूढ़िवादियों की। फ्रांसीसी क्रांति के बाद पैदा हुई राजनीतिक उथल-पुथल के दौरान सामाजिक परिवर्तन पर केंद्रित इन विविध विचारों के बीच काफ़ी टकराव हुए। 19वीं सदी के क्रांति और राष्ट्रीय कायांतरण की विभिन्न कोशिशों ने इन सभी राजनीतिक धाराओं की सीमाओं और संभावनाओं को स्पष्ट कर दिया। फ्रांसीसी क्रांति, जिसको हम लोगों ने पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं, उस फ्रांसीसी क्रांति ने सारे यूरोप में परिवर्तन की एक नई लहर पैदा कर दी। और ये जो विचार हमने देखे, उदारवादी, रूढ़िवादी और रेडिकल्स, इन विचारों में समाज परिवर्तन को लेकर जो इनकी अलग-अलग कार्यशैलियां थी, अलग-अलग सोच थी, इनके बीच में काफ़ी घमासान हुआ। ये लोग अपने-अपने हिसाब से समाज में परिवर्तन लाना चाहते थे, जैसा कि आप लोगों ने इनकी कार्यशैलियों को यहाँ स्क्रीन पर देख चुके हो। क्या देखा हमने इसमें? उदारवादी सब कुछ बहुत अच्छा कर रहे थे, लेकिन एक काम गलत था, वो लोकतंत्रवादी नहीं थे। रेडिकल्स, इनकी विचारधारा काफ़ी अच्छी थी, काफ़ी हद तक थी, लेकिन ये कहीं ना कहीं पूंजीवाद को समर्थन दे रहे थे। रूढ़िवादी तो खैर रूढ़िवादी थे ही, कंजर्वेटिव्स सोच ही थी उनकी, चाहते ही नहीं थे कि कोई बदलाव हो। उनको तो ये लगता था कि समय के हिसाब से सब कुछ अपने आप बदल जाएगा। लेकिन जब फ्रांस की क्रांति हुई तो उनको एक झटका लगा, अरे ऐसा भी हो सकता है। और जब ऐसा हुआ तब उनमें से कुछ दादा लोगों ने, सियाने लोगों ने कहा, चलिए भैया ठीक है, आप लोगों को अगर लगता है तो थोड़ा-थोड़ा कर लेना बदलाव, एकदम से मत करना, थोड़ा-थोड़ा बदल लेना। किसने कहा? कंजर्वेटिव्स ने, रूढ़िवादी सोच के समूह ने। आने वाले समय में जब यूरोप में औद्योगिक क्रांति आई तो वहाँ पर उद्योग का समाज कैसे बना, उस समाज के लिए उदारवादियों ने कैसे काम किए, रेडिकल्स ने कैसे काम किए, इन सारी चीज़ों को हम पढ़ेंगे इसी अध्याय यूरोप में समाजवाद और रूसी क्रांति के अंतर्गत, लेकिन अगले वीडियो में। आज के इस वीडियो में आपने जो कुछ भी मैंने बताया और आपने समझा, उसके ये पांच प्रश्न हैं, उनको थोड़ा नोट कर लें। पहले पहला प्रश्न है, यूरोप में परिवर्तन के संदर्भ में कौन-कौन सी विचारधाराएं सामने आईं? मतलब समाज परिवर्तन के लिए कौन-कौन सी विचारधाराएं थीं जो सामने आईं। दूसरा, यूरोप के देशों में किस धर्म की प्रधानता थी? यदि आपने इस वीडियो को बिना स्किप किए एक एक अक्षर को बहुत अच्छे से समझा होगा तो इस वीडियो के आरंभ में ही इस प्रश्न का उत्तर आपको मिल जाएगा। तीसरा, उदारवादी, रेडिकल और रूढ़िवादी में क्या अंतर था लिखिए। मैं इसमें एक चीज़ और जोड़ूंगा, इन तीनों में समानता क्या थी आप उसको भी खोजिए और उसको कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिए। चौथा प्रश्न है, महिला मताधिकार आंदोलन क्या था? यह इस पाठ का विषय नहीं है, लेकिन फिर भी चूंकि फ्रांसीसी क्रांति में हम लोग पढ़ चुके हैं और यह प्रश्न छूट गया था, इसलिए आपको बताना है कि महिला मताधिकार आंदोलन क्या था। अब पांचवा प्रश्न जो थोड़ा अनुप्रयोगात्मक तरीके का है, यदि यूरोप में आप उस समय रह रहे होते तो आप निम्नलिखित में से किस समूह को पसंद करते और पसंद करते तो क्यों करते? पहला समूह था उदारवादी, दूसरा था रेडिकल और तीसरा रूढ़िवादी। आप इस पांचवें प्रश्न का उत्तर अपनी कॉपी में तो लिखें, साथ में कमेंट बॉक्स में भी दें कि आपको उदारवादी, रेडिकल या रूढ़िवादी समूह में से कौन सा समूह बहुत पसंद आया।
यूरोप में समाजवाद का आगमन और रूसी क्रांति। तो रूसी क्रांति को तो हम अगले हफ्ते पढ़ेंगे, ठीक है ना। ये तीन चार वीडियो जो इस अध्याय के हैं इनको हम फिनिश कर लें, कंप्लीट कर लें समझ के, इसके बाद रूसी क्रांति पर हम पहुंचेंगे। तो यूरोप में समाजवाद के आगमन की जो सीढ़ी थी, जो आरंभ था, वह फ्रांसीसी क्रांति से हुआ। इसके लिए अलग-अलग तरह के विचार आए। उन विचारों में उदारवादी, रूढ़िवादी और रेडिकल्स थे। इनमें अंतर थे विचारों में, तो कुछ समानताएं भी थी। प्रश्न उत्तरों में आप लोग करेंगे, आप लिख लेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में बताया गया कंटेंट मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। यदि फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपका समाधान या तो उसी कमेंट बॉक्स में रिप्लाई के साथ कर सकें या फिर अलग से अगले वीडियो में आपको उसके संदर्भ में बताने की कोशिश करेंगे। अच्छा, कुछ स्टूडेंट्स की डिमांड आ रही है कि सर मैथ्स पढ़ाइए, सर इंग्लिश पढ़ाइए। तो आपको बता दूं, अभी हमारा घर हमारा विद्यालय के अंतर्गत सामाजिक विज्ञान विषय के वीडियोस को तैयार करने में इतना वक्त लग जाता है कि अन्य विषयों के लिए मैं अभी वक्त नहीं दे पा रहा हूँ। लेकिन आई इंश्योर यू कि जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं इंग्लिश और मैथ्स की क्लास भी बहुत जल्दी इस चैनल पर लेकर आने वाला हूँ। तो चलिए ठीक है, आप लोग देखते रहिए e-Classes by Manish Sir और मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद।